आज हम आपको नटराज आसन योग करने की विधि व उसके लाभ के बारे में बताने जा रहे हैं। नटराज भगवान शिव को कहा जाता है। उन्हें नृत्यों का राजा भी कहा जाता है, इसलिए उनका नाम नटराज पड़ा। इस आसन में शरीर की मुद्रा शिव के तांडव नृत्य में की गई एक मुद्रा से मिलती जुलती होती है, इसलिए इसे नटराज आसन कहते हैं। यह कई विधियों से किया जाता है। हम जो विधि आपको बता रहे हैं वह नटराज आसन की सबसे विकसित अवस्था है और हमारी सलाह यह रहेगी कि उचित गुरु के सान्निध्य में ही इस योग का अभ्यास करें। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले दोनों पैरों पर खड़े हो जाएं। अब एक हाथ से एक मुद्रा बनाकर श्वास लेते हुए पैरों को और हथेली को ऊपर की ओर खींचें। थोड़ी देर रुकें, फिर इस इसी अभ्यास को दूसरे पैरों से भी। हाथ की मुद्रा ज्ञान मुद्रा की तरह रहेगी। इसे दोनों पैरों से दो दो बार करें। श्वास लेते हुए पूरे शरीर को तानना है। जिन लोगों को ध्यान लगाना आता है वे आज्ञा चक्र पर ध्यान लगाएंगे। बाकी लोग जहां पर भी शरीर तनाव हो रहा हो अपना ध्यान उस जगह पर रखें। यह आसन तंत्रिका तंत्र में संतुलन लाता है, शरीर पर नियंत्रण का विकास करता है, मानसिक एकाग्रता प्रदान करता है और पैरों को लचीला बनाता है। शरीर को सुडौल बनाकर उसे पुष्ट करता है। यह आसन थकान दूर करता है और शरीर में ऊर्जा को बढ़ाता है। आत्मविश्वास में वृद्धि करने के लिए यह योग बहुत लाभदायक है। जिन लोगों को कंप्यूटर में बहुत देर कार्य करना पड़ता है या मोबाइल में ज़्यादा देर काम करने के कारण रीढ़ की हड्डी में जो विकृति आती है, उस विकृति को यह आसन दूर करता है। यह तनाव दूर करने में बहुत ही सहायक आसन है। इस आसन के अभ्यास से छाती और कंधे दृढ़ होते हैं। यह पाचन को सुधारता है, वजन कम होता है तथा शरीर के कई भागों से चर्बी कम होती है। यह आसन जांघों को सुडौल बनाता है। नियमित अभ्यास से कंधों और मस्तिष्क में कैल्शियम का जमाव नहीं हो पाता है। घुटने मजबूत बनते हैं, याददाश्त अच्छी होती है। पेट तनता है जिससे पेट की मांसपेशियां स्वस्थ होती हैं। थायराइड ग्रंथि पर यह असर डालता है। यह आसन हृदय के साथ सभी आंतरिक अंगों को स्वस्थ करता है।
ये आसन जो व्यक्ति नितंब के जोड़ों के रोगी हैं या जिनका नितंब प्रत्यारोपण हुआ हो, जिन्हें हैमस्ट्रिंग की प्रॉब्लम हो या साइटिका के रोगी हो, हार्निया के रोगी, स्लिप डिस्क के रोगी, जिन्हें घुटनों के गंभीर रोग हों और जो व्यक्ति वेरिकस नस से परेशान हो, वे इस आसन का अभ्यास न करें। प्रारंभ में जो व्यक्ति इस आसन को करते समय अपना बैलेंस न बना पाते हों, वे किसी दीवार या फर्नीचर की सहायता से इस आसन का अभ्यास करें। तो यह था नटराज आसन योग करने की विधि व उसके लाभ।